राजा हरिशन ने भी पर्मा एकादसी वरत करके इस्तरी संतान और संपत्ती सुख प्राप्त हिया था पर्मा एकादसी कब है? इस बार बन रहा है पर्मा एकादसी के दिन हर्स योग जाने सही तिथी, सुम महूरत, पुजा विदी और महत्व पर्मा एकादसी का वरत रखकर कंगाल भी बन सकता है धनवान पर्मा एकादसी का वरत पांच दिनों का होता है जैशरी श्याम उमीद करती हूँ आप और आपका परिवार स्वस्त और कुसल मंगल होगा अबावाश्याम की किरपस सदाप सभी श्याम भगतों पर बनी रहे आज की इस वीडियो के माध्यम से बताने वाली हूँ पर्मा एकादसी के दिन क्या सुभ योग बन रहे हैं और पर्मा एकादसी का व्रत करके किस किस ने इस्त्री, संतान और संपत्ती सुख पाया था और पर्मा एकादसी के दिन क्या करें और क्या ना करें तो चलिए जानते हैं आधिक मास या पुर्सोत्तम मास के किर्शन पक्ष में पढ़ने वाली एकादसी को पर्मा एकादसी कहा जाता है, पर्मा एकादसी को कमला और पुर्सोत्तमी एकादसी के नाम से भी जाना जाता है, पर्मा एकादसी के दिन हर सुभ योग भी बन रहा है, जिसके कारण पर्मा पर्मा एकादसी का महत और भी बढ़ गया है पर्मा एकादसी का वरत रखना बहुत सौभागय की बात मानी जाती है क्योंकि यह एकादसी पिरतियक वर्ष नहीं बलकि पूरे तीन साल में एक बार आती है माननेता है कि इस दिन वरत करने से दूरलव सिद्धियों की भी प्रा पत्ति सुख प्राप्त किया था एक राजा जिसका नाम मन दाता था वह बहुत ही भक्ति भाव से भगवान श्री हरी की पूजा पाट किया करता था वो मिरत्यू के बाद मोक्ष की प्राप्ति करना चाहता था एक बार वो महारिसी कश्यप से मिलने गए महारिसी कश्यप न उन्हें मोक्ष की प्राप्ती होगी और सभी पिरकार के सुख भोग कर मोक्ष की प्राप्ती होगी तब राजा ने महारिशी कस्यप के कहे अनुसार और उन्होंने पूरे मन से भक्ती भाव से भगवान श्री हरी की पूजा अर्चना की और व्रत रखा तब उनकी पूजा आराधना से भगवान श्री हरी प्रसन होकर उनको दरसन दिये और उसके बाद वरत के प्रभाव से राजामंदाता को मोक्ष की प्राप्ती हुई ये एकादसी का वरत पांस दिनों का होता है किस थरा इस वरत को रखा जाता है पर्मा एकादसी के दिन क्या करें क्या ना करें पर्मा एकादसी वरत का पूजा मुहूरत पूजा विधी सुभ योग और पारण का समय अगर आप चाहते हैं कि कभी आप अपने जीवन में दरीदरता का मुझ ना देखें, जीवन का हर सुख मिले, धन संपत्ती का लाब हो, तब आपको भी पर्मा एकादसी का व्रत करना चाहिए, पर्मा एकादसी व्रत महूरत, पर्मा एकादसी व्रत 12 अगस 2023 दिन सनिवार को रखा जाएगा, एकादसी तिथी का आरंब, 11 अगस सुबह 7 बजकर 36 मिनट से शुरू होगा, एकादसी तिथी का समापन, 12 अगस्त को सुबह 8 बजकर 3 मिनट तक रहेगा, पर्मा एकादसी पूजा महूरत, 12 अगस्त सुबह 7 बजकर 28 मिनट से लेकर, सुबह 10 बजकर 50 पर्मा एकादसी का विवरत 12 अगस्त दिन सनिवार को किया जाएगा जबकि 12 तिथी 12 अगस्त को सुबह 8 बजकर 3 मिनट से 13 अगस्त सुबह 8 बजकर 50 मिनट तक रहेगी यानि 13 अगस्त को 12 तिथी मनाई जाएगी पर्मा एकादसी पारण सुब महूरत 13 अगस्त को 5 बजकर 48 मि के बीच में किया जाएगा पर्मा एकादसी व्रत का महत्व अधिक मास में पढ़ने वाली पर्मा एकादसी का विसेस महत्व माना जाता है क्योंकि यह तीन साल में एक बार आती है इस तिथी पर भगवान विश्णु की पूजा आर्चना और उपासना करने से सुख एवं एस कि प्राप्ति होती है और दुख वैदरिद्रता का नास होता है साथ ही सभी पाप नस्ठ हो जाते हैं और बैकुंट धाम की प्राप्ति होती है पर्मा एकादसी के दिन दुरलब सिद्यों की भी प्राप्ति होती है इसलिए इसे पर्मा एकादसी कहा जाता है सास्त्रों में बताया गया है कि इस तिथी का व्रत और कथा सुन्ने मात्र से सो यगों के बरावर पुन्य फल की प्राप्ति होती है और संक चक्र व्यगदाधारी भगवान विश्नु की पूजा करने से जीवन में सुक सांत्ती बनी रहती है पर्मा एकादसी पूजा विधी पर्मा एकादसी व्रत तिथी पर ब्रह्म महूरत में इसनानवे ध्यान से निर्वित होकर भगवान विश्नु के सामने हाथ में अक्षत और फूल लेकर व्रत का संकल्प लेना चाहिए इसके बाद एक चौकी पर लाल कपड़ा बिछा कर भगवान विश्नु की मूर्ती या तस्वीर रखें और चौकी के नीचे पूजा की सामिगरी रख लें इसके बाद भगवान विश्नु को पंचामरस से इसनान कराएं और साफ कपड़े से पहुच लें उसके बाद दूप दीप फूल अरपित करें और भोग में तुलसी पत्र रखना न भूलें परमा एकादसी व्रत की कथा सुनें और उसके बाद आरती करें आरती करने के बाद भगवान विश्नु की ससस्त्र नाम का पाठ करें फिर दान दक्षना करते हुए फलहार कर सकते हैं साम के समय भी भगवान श्रीहरी की पूजा अर्चना करें और दूआदसी के दिन विदी विधान से व्रत का पारण करें परमा एकादसी के दिन क्या करें? भगवान विश्णु को समर्पित एकादसी व्रत के दिन भगवान को पीले वस्त अर्पित करें, पीला आसन बिछाएं, हल्दी, पीला, चंदन, अक्षत, पीले, फूल, इत्र, दूप, दीप चड़ा करें, भगवान विश्णु को पीले बेसन के लड़ूं का भोग लगान चाहिए, इससे परिवार में खुसाली आती है और संतान सुख प्राप्थ होता है, पर्मा एकादसी व्रत रखने वाले लोगों को अगले पांस दिनों तक इसका पालन करना पड़ता है, पांच में दिन विधित पारण करने से मन चाहा फल प्राप्थ होता है, पर्मा एका पर्मा एकादसी के दिन रात में भजन कीरतन करते हुए जागरन करना चाहिए। पर्मा एकादसी के दिन किसी के घर का कुछ न खाए। अगर आपको किसी कारण वस खाना पड़ जाए तो उसके कुछ पैसे दे दें। पर्मा एकादसी का वरत तीन साल में एक बार आता है जिस वजह से इस वरत का पालन करने वाले लोग इसका लंबे समय से इंतजार करते हैं और इस दिन बिना किसी भूल के पूरी श्रद्दा और विश्वास के साथ ये वरत रखते हैं। तब आप भी सावन के अधिक मास के किर्सन पक्ष में आने वाली पर्मा एकादसी का वरत रखें। पूजा अर्चना करें और सब सुख प्राप्त करें। उमीद करती हूँ इस वीडियो के माध्यम से बताई गई एकादसी वरत की जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेर करना ना भूलें। हारे का सहारा बाबाश्याम हमारा जैश्री श्याम।